जय हिंद, मैं शिव सर आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel S S E classes में in my way. So it's going to be Sunday special, और Sunday Special में मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ जो एक तरीके से मोटिवेशनल स्टोरी रहती है। और वो स्टोरी ना आप ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप स्टूडेंट्स लाइफ में हैं तभी यूज़ कर सकते हैं, वो मोटिवेशन तो हर, हर जगह चाहिए। Whether you are doing job, daily basis work, students life, whatever, मतलब अगर आप स्टूडेंट्स हैं तब भी आपके लिए ज़रूरी है, अगर आप रोज़ काम करने वाले हैं तब भी ज़रूरी है, आप एक जॉब करते हैं, बिजनेस में, तो हर लोगों को चाहिए motivation to sustain our things. हम अपने चीज़ों को सस्टेन करने के लिए हमें चीज़ों को ज-, हमें एक मोटिवेशन चाहिए, कॉन्फिडेंट चाहिए। तो वो कॉन्फिडेंट कहाँ आएगा वो हम आपको बताते हैं कि आज मैं जो स्टोरी आपको बताने वाला हूँ, देखिए जीवन में ना कभी-कभी ठहराव ज़रूरी है, कभी-कभी जीवन में ठहराव बहुत ज़रूरी है, वेट करना चाहिए हमें, इंतज़ार करने से कभी-कभी रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसके बेस पे मैं स्टोरी आपको बताना चाहूँ। जैसे क्या करते हैं आप लोग बहुत ज़्यादा हेजिटेटेड हो जाते हैं, आपको लगता है कि मैं जल्दी जल्दी सब चीज़ों को कर लूँ और कवर कर लूँ, आपका पेपर हो जाए, ऐसा नहीं है। देखिए अच्छी चीज़ों के लिए ना वेट करना पड़ेगा और उस वेट के दौरान भी आपको धीरे-धीरे काम करना पड़ते रहेगा। तो काम भी करते रहें एंड वेट, ये दोनों चीज़ें आपकी होनी चाहिए। तो ऐसे ही एक संत महात्मा थे, वो जा रहे थे और वो ना अपने डिसिपल्स के साथ जा रहे थे। डिसिपल्स का मतलब होता है कि वो अपने शिष्यों के साथ जा रहे थे। तो जाते जाते उन्हें प्यास लगी, तो उन्होंने देखा कि भाई कहीं रुका जाए, तो वो एक पेड़ के नीचे रुकते हैं और अपने डिसिपल से पूछते हैं कि पहले तो ये पता करिए कि किस डायरेक्शन से, किस दिशा से ठंडी हवाएँ आ रही हैं। जो हमने आपको बताया कि एक ऐसी स्टोरी है जो आपके, आपको वेट भी करना चाहिए, इंतज़ार करना चाहिए। तो जो संत महात्मा थे, बुद्ध भगवान जी थे, वो अपने डिसिपल्स के साथ जा रहे थे, तो वो एक पेड़ के नीचे बैठते हैं और ये कहते हैं कि आप ये पता करो कि किस डायरेक्शन से हवाएँ आ रही हैं, ठंडी ठंडी हवाएँ। तो एक शिष्य ने पता किया तो उन्होंने कहा कि देखिए उसी डायरेक्शन में जाइए तो हो सकता होगा आगे कोई ना कोई तालाब होगा, तभी तो आ रही है। तो उनका जो शिष्य था वो जाता है उस तालाब के पास। तो पहले तो पीने का साधन यही रहा करता था, जैसे झील हो गया, ये सब रहा करता था, जैसे तालाब हो अच्छा खासा, या नदी हो, या झील, झील टाइप कह लीजिए, तो वो रहा, रहता था। ऐसे लोग उसी में से पानी यूज़ किया करते थे। वैसे वो लोग भी जाते हैं और फिर उनका शिष्य जाता है रास्ते में, मतलब जब वो कहते हैं कि जाइए पानी लेकर आइए, बहुत प्यास लगी है, तो वो जाते हैं उसी डायरेक्शन में जिस, जिस डायरेक्शन से हवाएँ आ रही थी ठंडी ठंडी। फिर वो जाते हैं तो कुछ दिन, कुछ देर के बाद उन्हें एक झील मिलती है और वो जब जाते हैं तो सोचते हैं कि पानी यहीं से ले लिया जाए, घड़ा भर लिया जाए, उनके पास कमंडल था, पानी यहीं से ले लिया जाए गुरुजी के लिए। तो जब वो देखते हैं ना तो वहाँ पर गांव के जो आसपास के जो और गांव के लोग थे तो अपना कपड़ा धुलना, पहले क्या होता था, ऐसे जगहों पर होता था, तो कपड़ा धुल रहे थे, कुछ बच्चे नहा रहे थे। तो कुछ देर वो खड़े थे तो देखा उन्होंने कि एक एक जानवर आ गया, जानवर का मतलब गाय या भैंस थी, वो आके उसमें घुस गई। तो उन्हें बड़ा बुरा लगा कि ये तो बड़ा गंदा पानी हो गया है, कैसे इसमें से पानी लेके चले गुरुजी को पिलाए। और फिर उन्हें बहुत बुरा लगता था कि देखिए पानी पीने के लिए लोग परेशान हैं और ये लोग यहाँ कपड़ा धुलते नहाते हैं। तो फिर आता है वो अपने गुरुजी के पास आता है और बताता है कि गुरुजी झील तो मिली, तालाब तो मिला, लेकिन वहाँ पर समस्या ये है कि सभी लोग जो गांव के लोग हैं ना बहुत बेवकूफ़ हैं, वो उस झील में से उस झील का गलत उपयोग करें, नहाते हैं, कपड़ा धुलते हैं और अपने जानवरों को भी उसमें नहलाते हैं। तो पानी गंदा था इसलिए हमने लाया नहीं। तो उन्होंने तो गुरुजी ने बोला कि ठीक है रुक जाओ, कुछ देर के बाद जाओ। अच्छा, तब वो जब <clears throat> उन्होंने कहा, गुरुजी ने कहा देखो रुको, फिर कुछ देर के बाद जाना। जब वो कुछ देर के बाद जाता है तो वहाँ पर कोई नहीं रहता था, ना तो वो गांव के लोग थे ना तो जानवर थे। तो उन्होंने जब देखा कि जो पानी था ना वो एकदम साफ हो गया, एकदम पानी साफ हो गया, तब वो घड़े में अपना पानी लेते हैं, फिर लेकर आते हैं गुरुजी के पास। फिर गुरुजी से कहें कि गुरुजी मैं मुझे पहली बार बहुत बुरा लगा, गुस्सा लगा कि ये लोग कैसे करते हैं। तो गुरुजी ने बताया देखो आपको लगा, आपने देखा, उनकी भी तो ज़रूरत है, तो आप लेकिन उसमें गुस्सा आ गए, आपको गुस्सा लगे, लेकिन आपको धैर्य रखना चाहिए, आप रुके। अब वो क्या हुआ जानते हैं आप, जो पानी थोड़ा सा गंदा हो गया था, जो मिट्टियाँ नीचे से मतलब उठ गई थी, वो जब सब लोग शांत हो गए तो वो धीरे धीरे बैठ गया। और वो जब धीरे धीरे क्या हो गया, बैठ गया, तो पानी साफ हो गया। अब वो बैठने का जो प्रोसेस उसमें टाइम लगा। अब वो जो टाइम उन्होंने वेट किया, वेट करने के बाद जब वो गए तो सब पानी जो जो गंदा हुआ था, जो उसके मिट्टी के जो जो मिट्टी वगैरह ऊपर आया था, वो सब बैठ गया और पानी एकदम साफ सुथरा हो गया। तो उन्होंने गुरुजी बताया कि देखो वेट करना चाहिए, वेट करने का रिजल्ट अच्छा होता है। अब ये नहीं कि ठीक है आपको पढ़ाई नहीं करनी है, आपने एग्ज़ाम नहीं देना है तो आप बैठे रहो, ठीक है सब अच्छा होगा, ऐसा नहीं है। आप एग्ज़ाम देकर आओ, आप प्रिपरेशन के लिए टाइम दो कि हाँ ठीक है अभी इतने दिन है तो धीरे धीरे हम करते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। अगर आपको ये लगता है कि नहीं दस दिन पढ़ के मैं पूरा कर लूँ, या आप बहुत आप बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में हैं, ऐसा नहीं है। आपको वेट करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं कहीं वेट करना, जीवन में ठहराव होना, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जीवन में कि अगर आप उसे थोड़ा सा टाइम दे दो तो वो अपने आप सही हो जाती हैं। जैसे किसी के साथ कोई भी हो, कुछ कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उस चीज़ को, उस समस्या को ना थोड़ी सी समय दो, जब वो आप थोड़ा सा समय देंगे ना तो वो धीरे धीरे ऑटोमेटिक, देखिए टाइम प्रॉब्लम्स आएंगी जाएंगी, जाहिर सी बात है, वो अपने टाइम से आती हैं, टाइम से चली जाती हैं। तो थोड़ा सा अगर रिलैक्स कर लेंगे, वेट कर लेंगे, तो वो समस्याएं भी चली जाती हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। तो ऐसा ही मोटिवेशनल स्टोरी जानने देखते देखने के लिए आप चैनल को सब जरूर सब्सक्राइब करें और हर संडे मैं आपको ऐसा ही एक स्टोरी बताता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।